गुड मॉर्निंग एवरीवन, आप सभी को अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम सुपर फास्ट 50 क्वेश्चन जो है ये करा रहे हैं, ctet के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर करें और सपोर्ट करें। सवाल नंबर एक की बात कर रहे हैं, शिशु के समाजीकरण की प्रक्रिया होती है। तो शिशु में समाजीकरण की जो प्रक्रिया होती है वो जन्म से ही हो जाता है। तो इसका सवाल का जो जवाब है ऑप्शन ए होगा। तो आपको जन्म से ऑप्शन नंबर ए चुनना है। तो ये आपको कंप्लीट याद हो, तो इस तरह से ये ऑप्शन आपको पूरा कंप्लीट हो गया होगा। तो शिशु के समाजीकरण की सबसे अधिक जो होती है वो हमारा देख लीजिए, तो संवेदनात्मक स्थिरता में सबसे अधिक होती है। तो संवेगात्मक जो है सबसे ज़्यादा किशोरावस्था में होती है, इसका ऑप्शन नंबर फोर होगा। तो आपको किशोरावस्था फोर मारना है। तो संवेगात्मक स्थिरता की सबसे अधिक जो है स्थिरता वो संवेगात्मक में होती है। तो हमारा ऑप्शन फोर किशोरावस्था है। किशोरावस्था में कोई भी चीज़ है वो दिमाग में आता है या आता है तो उसके लिए संवेग रूप से वो स्थिर आ जाता है, कॉन्सेप्ट उसका बन जाता है। अब सवाल नंबर आगे हम बात कर रहे हैं, दूध के दांत गिरने एवं अस्थायी दांत आने की आयु होती है। तो दूध के दांत गिरने में अस्थायी दांत जो है ये छः वर्ष की आयु में होती है। तो इसका ऑप्शन छः होगा, यानी ऑप्शन नंबर दो में आपका जवाब लगेगा। तो इस तरह से आप चेक करते रहिए आपका कितना जो है वो इसमें स्कोर आता है। इसके लिए आप अपने ध्यान में लगाइए और सेट मारते चलिए। तो इस तरह से ये भी आपको कर सकते हैं कि अपना ये कॉपी पर नोट कर सकते हैं और देख सकते हैं आपका क्या है, कितना स्कोर आ रहा है। और ये पचास सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट है जो आप देखिएगा कि ये हमारा स्क्रीन पर काम करते रहेगा और इसमें हम लोग अपना एबिलिटी चेक करते रहेंगे। तो ये कंप्लीट हो गया। सवाल नंबर आगे आप देखिए, सीखने की प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले शारीरिक कारक क्या है। तो ये चार ऑप्शन दिए हुए हैं, स्वास्थ्य, लिंग भेद, आयु। तो ये तीनों ऑप्शन इसमें सही है, तो इसलिए इसका ऑप्शन नंबर चार होगा। यानी जब भी कोई सीखने का प्रक्रिया करता है तो उसे प्रभावित कारक जो है सभी हो सकते हैं। सीखना एक प्रक्रिया है, तो सीखना एक प्रक्रिया जो है वो किस तरह की प्रक्रिया है, तो यह हमारा सीखना जो है एक सामाजिक प्रक्रिया है। समाज में जो भी कुछ होते रहता है उसके द्वारा सीख जाते हैं। सीखने में परिवर्तन होता है, तो सीखने में जो परिवर्तन होता है वो व्यवहार का परिवर्तन होता है और उसमें जो है लोग व्यवहार करने के लिए सीख जाते हैं और इसमें कुछ जो है व्यक्तित्व का भी तो है। तो इस तरह से इसका ऑप्शन जो करेक्टली है ये थ्री होगा, लेकिन अगर नहीं रहता व्यवहार तो अब व्यक्तित्व होगा। तो संरचना विकास की प्रक्रिया है, यह कथन किसका है, तो संरचना जो है ये विकास की प्रक्रिया रॉस का है, ये आपको दिमाग में अच्छे से रखना है। तो ये संरचना की प्रक्रिया जो है ये रॉस आपको दिमाग में रखना है। पेवलॉव का संबंध अनुक्रिया सिद्धांत का सिद्धांत है, तो पेवलॉव जो है संबंध अनुक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन कब किया था, तो इसका ऑप्शन जो है फोर होगा, उन्नीस सौ चार ईस्वी में किया था। तो पेवलॉव ने अमन जो है संबंध अनुक्रिया सिद्धांत का प्रतिपादन किया था और इसकी ईस्वी जो है उन्नीस सौ चार है। थर्नडाइक थॉर्नडाइक जो है अपने सिद्धांत का प्रतिपादन हेतु प्रयोग किया था। कोई भी वैज्ञानिक या कोई भी किए हैं तो कुछ कुछ जीवों पर प्रयोग करते हैं, उसके बाद जो है अपना सिद्धांत देते हैं। तो थॉर्नडाइक जो है वो बिल्ली पर किया था, इसका बिल्ली ऑप्शन हो जाएगा। प्रयास एवं त्रुटि द्वारा सीखने के सिद्धांत का क्या नाम है? तो प्रयास एवं त्रुटि के द्वारा सीखने का सिद्धांत जो है ये हमारा ऑप्शन नंबर दो होगा, थॉर्नडाइक होगा। तो थॉर्नडाइक जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ऑप्शन आपको बहुत बार बार आते रहता है ये सवाल। वातावरण का किस दृष्टि से सबसे अधिक महत्व है? तो वातावरण का सबसे ज़्यादा जो महत्व है वो सामाजिक रूप से सबसे ज़्यादा है, ये समाज के रूप से होता है। अब वातावरण किस दृष्टि से सबसे अधिक महत्व है? तो व्यक्तित्व है। वातावरण से जो व्यक्तित्व का निर्माण होता है, इसलिए इसका चार ऑप्शन होगा। सामाजिक से होता है लेकिन इसमें ऑप्शन फोर और लगाना है। वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्म दाता विशेषता का पूर्ण योग है, यह कथन किसका है? तो वंशानुक्रम व्यक्ति की जन्मदाता का विशेष जो योग होता है वो ऑप्शन नंबर एक वुडवर्थ लगाना है। तो इसमें हमारा वुड्सवर्थ जेम्स वर्थ ड्राइव हो गया, तो इसका ऑप्शन ये होगा। तो बी एन झा आपको लगाना है, बी एन झा वाला उसमें आंसर होगा। व्यक्तित्व विभिन्नता का मुख्य कारण क्या है? तो इसमें सभी होगा आंसर, फोर ऑप्शन होगा। इस व्यक्तित्व विभिन्नता में जो है वातावरण, वंशानुक्रम, आयु सारा काम करते हैं, तो इसमें ये सभी होगा, इन ऑप्शन में फोर लगाना है। व्यक्ति के व्यक्तित्व के विकास के महत्वपूर्ण क्या है? तो ये आपका सवाल आ चुका है, वातावरण, वंशानुक्रम और ये वातावरण, तो इसमें ऑप्शन नंबर थ्री होगा। वंशानुक्रम और वातावरण, ये आप थ्री चुनिएगा, इसमें कंफ्यूजन नहीं कीजिएगा। तो व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास का महत्वपूर्ण स्थान क्या है? तो वंशानुक्रम और वातावरण। सवाल आगे आ गया है, वंशानुक्रम माता पिता से संतान को प्राप्त होने वाला गुना का नाम क्या है? यह परिभाषा किसने दिया है? तो इसका जो है ये हमारा रुस्त जो है ये बेनिफिट दिया है, ऑप्शन नंबर थ्री। विकास का संबंध क्या चीज है? तो विकास का संबंध सबसे ज्यादा जो है ये गुणात्मक से है, ऑप्शन नंबर एक आंसर होगा। तो विकास का संबंध सबसे ज्यादा है गुणात्मक है, किसी भी गुण में है उसके जो है क्वालिटी में होता है सुधार। किशोरों के समुचित विकास के लिए आवश्यक है, तो किशोरों को समुचित विकास के लिए सबसे आवश्यक है सदाचार भी आचरण होना चाहिए, नैतिक शिक्षण भी होना चाहिए, आदर्श शिक्षण भी होना चाहिए। तो ये आपको तीनों ऑप्शन सही है, ये तीनों ऑप्शन में से सही आपको लगाना है। ऑप्शन नंबर आगे हम ऑप्शन नंबर सवाल नंबर आगे देख रहे हैं, शैशवावस्था की विशेषता नहीं है, तो शैशवावस्था की विशेषता किस पर नहीं है? तो इसमें विशेषता जो है नैतिक का दोष नहीं है, यानी शैशवावस्था में नैतिक दोष नहीं होता, ये विशेषता नहीं है। सवाल आगे हम बात कर रहे हैं, जन्म के समय बालक में हड्डियां कितनी होती है? इसका करेक्ट आंसर 370 होगा। आप देखते होंगे 300 प्लस लिखा हुआ रहता है, 300 से अधिक, लेकिन यहाँ ऑप्शन जो है 370 होगा। तो इस तरह से ये लगाना है। शैशवावस्था में प्रबल अवस्था क्या है? तो शैशवावस्था में जो है ये प्रबल अवस्था क्या होता है? जिज्ञासा। कोई भी छोटा बच्चा बालक रहता है तो वो जिज्ञासा सबसे पहले पूछता है, तो इसलिए शैशवावस्था में जो है वो प्रबल है जो है जिज्ञासा रहता है। आत्म प्रेम की भावना किस अवस्था में होती है? तो आत्म प्रेम की भावना जो है प्रबल अवस्था किस में रहता है? तो ये सबसे ज़्यादा जो है या आत्म प्रेम की भावना जो है वो हमारा बाल अवस्था में रहेगा, इसका ऑप्शन दो।
शैशवावस्था की अवधि क्या होती है? तो शैशवावस्था की अवधि जो हमारा है जन्म से लेकर के पाँच वर्ष तक है। तो जन्म से पाँच वर्ष तक शैशवावस्था की अवधि है। ये भी आपको ऑप्शन नंबर एक सही होगा, ये भी आपको कम्प्लीटली याद रखना है। तो इस तरह से ये हो गया। इनमें जो दो भी ऑप्शन है, ऑप्शन को थोड़ा सोच समझ के अच्छे से पढ़ के लगाना है ताकि हमारा कोई भी एक भी सवाल गलत नहीं जा सके। यह स्कोर में बहुत काम करता है, इसीलिए स्कोर अच्छा लाने के लिए हमको शांति दिमाग से सही ऑप्शन का सिलेक्शन करना जरूरत है। तो सवाल आपका देख लिए, बाल विकास में अध्ययन। सवाल नंबर आगे कर रहा है, विभिन्न तथ्यों के बीच किसी एक ही तथ्य पर मन को एकाग्र किया जाना कहलाता है। तो जब भी है तो विभिन्न तथ्यों के बीच किसी एक ही तथ्य पर मन के एकाग्र करने के लिए कहलाता है, तो इसमें ध्यान लगाना सबसे ज़्यादा आंसर होगा। तो ऑप्शन नंबर दो आपको चुनना है, ये ध्यान लगाना सबसे ज़्यादा हो गया है। अब सवाल आगे हम बात कर रहे हैं, बाल अवस्था को मिथ्या परिवक्ता बाल किसने कहा है? तो ये हमारा सबसे ज़्यादा जो है ये इसका रॉस हो गया, ये आपको दिमाग में रखना है। सवाल नंबर एक आपको दिमाग में रखना है। कॉल एवं ब्रूस ने बाल अवस्था को क्या क्या है? तो अनोखा काल का है। कॉल एवं ब्रूस ने बाल अवस्था को क्या क्या अनोखा काल। ये सवाल दो ऑप्शन होगा सही आंसर। ये सवाल बहुत ही रिपीटेड है। तो कॉल ब्रूस ने बाल अवस्था को क्या कहा? अनोखा अवस्था। ये सवाल बार बार आता है। निम्न में से किसकी भूमिका पूर्व बाल अवस्था में बालक के संवेगात्मक विकास हेतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? तो भूमिका जो है बाल अवस्था में सर्वाधिक किसका है? तो इसमें सारा जो है आंसर फोर वाला होगा, माता पिता का सबसे ज़्यादा जो है सर्वाधिक महत्वपूर्ण होता है, यानी पूर्व बाल अवस्था में ऑप्शन फोर होगा। निम्न में से कौन सी पूर्व बाल अवस्था की विशेषता नहीं है? तो पूर्व बाल अवस्था की विशेषता किसमें नहीं है? तो अनुकरण करने की, प्रश्न करने की, खेलने की अवस्था या समूह में रहने की स्थिति। अनुकरण की है प्रश्न करने की अवस्था, पूर्व बाल अवस्था प्रश्न करने की अवस्था। आगे सवाल कर रहा है, प्रोजेक्ट प्रणाली का जनक किसे माना जाता है? तो प्रोजेक्ट प्रणाली का जनक जो है वो इसका आंसर जो है किलपैट्रिक होगा। तो ये हमारा फोर ऑप्शन होगा, अगर किंडरगार्टन रहता तो दूसरा होता। आगे सवाल कर रहे हैं, बाल विकास के संज्ञानात्मक सिद्धांत, बाल विकास के संज्ञानात्मक सिद्धांत का प्रवर्तन किसने किया? तो बाल विकास के संज्ञानात्मक सिद्धांत का प्रवर्तन जो है जीन पियाजे ने किया था। ऑप्शन नंबर एक सही होगा। ये सवाल भी बहुत बार बार आता है, इसको भी अच्छे से हमको दिमाग में कॉन्सेप्ट बना के रखना है। तो ये आंसर देख लिया। अन्वेषण विधि, तो अन्वेषण विधि का प्रतिपादन किसने किया? तो ये चारों ऑप्शन में से आपका ऑप्शन नंबर फोर होगा, आर्मस्ट्रांग होगा। ये अन्वेषण विधि भी बहुत है सवाल इंपॉर्टेंट, ये विधि से जो है सिद्धांत से आते रहते हैं। तो अन्वेषण विधि का प्रतिपादन जो है ऑप्शन नंबर फोर होगा। पाँच से बारह वर्ष की आयु क्या कहलाती है? तो पाँच से बारह वर्ष की आयु बाल्यावस्था कहलाती है। ये बहुत बार आ चुका है, ये आप लोग पढ़ले भी पढ़ चुके हैं। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही जवाब होगा, यानी पाँच से बारह वर्ष की आयु को जो है ये बाल्यावस्था, जीरो से पाँच वर्ष जो हो गया या अंत से ये शैशवावस्था।
पूर्व बाल अवस्था की विशेषता क्या है? तो पूर्व बाल अवस्था की विशेषता है कि ये हमारा जिज्ञासा, खिलौना में रुचि, नवीन प्रतिकरण, उपयुक्त सभी, तो ये हमारा पूर्व अवस्था में ये, ये ऑप्शन नंबर फोर होगा। शैशवावस्था में शिशु क्या होता है? तो शैशवावस्था में शिशु जो है यह आत्मकेंद्रित होता है। ऑप्शन नंबर जो है दो आपको सही आंसर है। सबसे शैशवावस्था में जो है आत्मकेंद्रित सिर्फ अपने बारे में सोचता है, उसको इतना बाहर की जो है कोई भी डेवलप नहीं रहता है। बाल मनोवैज्ञानिक के अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान क्या है? तो बाल मनोवैज्ञानिक अनुसार शिक्षा के क्षेत्र में मुख्य स्थान क्या है? तो यह हमारा मुख्य स्थान बालक का है, यानी बालक ही सबसे ज़्यादा है मनोवैज्ञानिक में इसका मुख्य स्थान है, ऑप्शन ए होगा। खिलौनों का आयु किसे कहते हैं? तो खिलौना की आयु जो इसमें है ये हम लोग जो है इसमें पूर्व बाल अवस्था को खिलौना का आयु कहते हैं, ये आपको दिमाग में रखना है। खिलौना का आयु जो है पूर्व बाल अवस्था रहता है तो उसमें जो है बच्चा खिलौना से ज़्यादा जुड़ाव रखता है। बालक में तार्किकता का अभाव किस आयु में होता है? तो बालक में है सात वर्ष से कम आयु रहेगा तो उसमें तर्क करने की क्षमता नहीं रहेगा, तो इसलिए में तार्किकता का जो है अभाव रहता है। तो इस तरह से जो है ये हमारा आगे सवाल देख रहा है, विकासात्मक बाल मनोवैज्ञानिक के जनक किसे माना जाता है? तो विकासात्मक जो है बाल वैज्ञानिक फ्रायड को। मनोविश्लेषण विधि का जन्मदाता किसने है? तो ऑप्शन नंबर दो इसका आंसर होगा, फ्रायड को मनोविश्लेषण विधि की जन्मदाता फ्रायड को मानते हैं, यानी ऑप्शन नंबर दो होगा आंसर। ये सही से आपको लगाना है कॉन्सेप्ट क्लियर करके। विज्ञान शिक्षण की सबसे उत्तम विधि क्या है? तो विज्ञान शिक्षण की सबसे उत्तम विधि है, विज्ञान की बात कर रहा है कोई दूसरा सब्जेक्ट नहीं, तो विज्ञान सबसे उत्तम जो है विश्लेषण होता है, संश्लेषण होता है। तो ऑप्शन नंबर थ्री आंसर होगा। तो विज्ञान शिक्षण रहेगा तो इसमें आप कंफ्यूजन नहीं कीजिएगा, इसका ऑप्शन थ्री होगा, विश्लेषण एवं संश्लेषण विधि होगा, तो ये आपको सही ऑप्शन चुनना है। तो इस तरह से आपको देखिए ये विज्ञान शिक्षण था, इसलिए हम लोग थोड़ा इस पर केयर किए हैं, थोड़ा क्वेश्चन जो है ये थोड़ा कंफ्यूजन में डाल देता है। बाल विकास को सर्वाधिक प्रभावित करने वाला क्या है कारण? तो बाल विकास को सबसे ज़्यादा जो प्रभावित करता है वो बाल विकास को प्रभावित करता है खेल खेलकूद का मैदान, तो इसलिए ये जो है ऑप्शन थ्री होगा। बाल विकास की अवस्था को कितने भागों में बांटा गया है? तो इसका आंसर तीन को हो गया। ये आपको चौथा ऑप्शन याद रखना है, अच्छा से लगना है। तो बाल विकास अवस्था को कितने भागों में बांटा गया? तो तीन भाग हो गया, यानी ऑप्शन नंबर फोर इसमें लगेगा। अब इस तरह से हम सवाल आगे स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये सवाल जो है आगे आ रहा है। तो अगला सवाल आपको स्क्रीन पर आने वाला है, ये देखिए, बाल विकास कब संपन्न होता है? तो बाल विकास संपन्न कब होता है? तो ये संपन्न नहीं होता, जीवन उपरांत चलते रहता है, यानी विकास कभी रुकता नहीं है, इसलिए जीवन उपरांत चलते रहता है जीवन भर, इसलिए ऑप्शन नंबर थ्री इसका सही आंसर होगा। तो बाल विकास कब संपन्न होता है? तो इसका आंसर थ्री होगा, जीवन उपरांत चलते रहता है, जब तक जीवन है वे प्रोग्रेस पर रहता है, प्रगति करते रहता है, इसलिए जीवन उपरांत चलते रहता है और परिवर्तन भी होते रहता है।
अब सवाल आप आगे देखिए, ये हमारा सवाल जो है ये कंप्लीट हो चुका है, इसका ऑप्शन थ्री था। किशोरावस्था का क्रम क्या होता है? तो किशोरावस्था का क्रम है बारह वर्ष का आयुष होता है, इसका ऑप्शन नंबर दो सही होगा। ये सारे आयुष सवाल एक रहते हैं, इसलिए सारे जो है अवस्था की आयु आपको दिमाग में रखना है, ताकि किसी तरह से घुमा करके पूछे तो हम लोग कंप्लीट याद रखें। बाल अध्ययन में का पिता कौन सा है? तो बाल अध्ययन के पिता जो हमारा स्टेनले हॉल हॉल हो गया, ये बाल अध्ययन के पिता है, ये आपको दिमाग में रखना है, ऑप्शन नंबर थ्री होगा स्टेनले हॉल बाल अध्ययन के पिता। बाल विकास की प्रकृति कैसी मानी जाती है? तो बाल विकास की प्रकृति जो है विज्ञानमयी मानी जाती है, ऑप्शन नंबर ए आंसर होगा, एक वाला आपको लगाइएगा। तो बाल विकास की प्रकृति कैसी मानी जाती है? तो विज्ञानमयी मानी जाती है। ऑप्शन सवाल नंबर आगे देखिए, बाल बाल विकास का अर्थ क्या है? तो बाल विकास का अर्थ है बालक में गुणात्मक एवं परिणात्मक परिवर्तन। तो ऑप्शन नंबर दो सही होगा, तो बालक में गुणात्मक और परिणात्मक जो है दोनों परिवर्तन होंगे। सवाल हमारे लास्ट बोल रहा है बालक का विकास प्रारंभ होगा, तो बालक का विकास जो प्रारंभ वो जन्म से हो जाता है। जब भी जन्म होता है तो वो जन्म से ही बालक का विकास हो जाता है, और बालक का विकास जो है ऑप्शन नंबर एक।